दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं, अगर आपको मोबाइल कहीं हो जाता है, कहीं गिर जाता है, या चोरी हो जाता है, तो उसका लोकेशन कैसे ट्रेस कर सकते हैं, आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है, आपको पोलिस टेशन में कमप्लेन करने की जरूरत नहीं है, अग हमेशा on रखना है और अपनी Gmail ID का जो password है वो हमेशा याद रखना है और आपने जो Gmail ID डाली है वह भी आपको याद रखनी है ताकि कभी भी अगर mobile आपका हो जाता है तो आप उसको trace कर सकते हैं बिना किसी पुलिस की मदद से दोस्तों उसके लिए आपको करना क्या है आपको एक application डाउनलोड करना है आपको play store में चायना है वहाँ पर आपको टाइप करना है गूगल find my device फिर एक application आएगा उसको आपको डाउनलोड कर लेना है जो कि screen पर दिख रहा होगा डाउनलोड करने के बाद इसको open कर लेना है open करने के बाद आपको वही gmail id से यहाँ पर login करना है जो आपने उस mobile में डाल के रखी हुई थी आपको यहाँ पर gmail id डालनी है फिर अपना gmail id का password डालना है लोग इन करने के बाद यहाँ पर allow पर क्लिक कर देना है उसके बाद यह आपकी location trace कर लेगा कि आपका mobile कहां पर है तो वहां पर जाके नीचे एक play sound का option दिया गया है आप उस पर click करें जैसे play sound पर click करेंगे पांच मिनट तक आपका जो mobile है वो काफी ring करता रहेगा तो आप उसको search कर सकते हैं तो दोस्तो इस application के दोरह आप अपने mobile को search कर सकते हैं कि उसकी location क्या है और वहां पर जाके आप अपने mobile को search कर सकते हैं तो दोस्तो अगर यह video आपको अच्छा लगा हो तो ज्यादा से ज्यादा लोगों को share करें ताकि अगर उनका कभी भी mobile खो जाए तो वह अपने मॉबाइल को trace कर सकते हैं तो दोस्तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को subscribe करें लाइक करें और वीडियो को ज्यादा सब ज्यादा लोगों तक share करें ताकि अगर उनका कभी भी न मॉबाइल खो जाता है तो उनकी help हो सके. Thank you, शुक्रिया, धन्यवाद.